କୋଟି କରେ ଏକ ଗୋଟି ରହିବେ ଯେ ଜାଣ, ତଦନ୍ତେ ସତ୍ୟଯୁଗ ବୋଲାଇବ ନାମ। अर्थ, 1 करोड़ मानव पॉपुलेशन में से जब सिर्फ एक बचेगा तभी प्रकाश होगा सत्ययुग। नमस्कार दोस्तों, जय जगन्नाथ, जय पंचसखा। आशा करता हूँ सब लोग स्वस्थ हैं, अच्छे हैं। आज का नया अध्याय आरंभ करते हैं।
जय और पराजय का विचार छोड़ के कर्तव्य पर ध्यान दो, डर अपने आप दूर हो जाएगा।
दोस्तों, सिर्फ कुछ गिने चुने भक्त ही इस महाकलयुग के लीला को समझ पा रहे हैं और ज्यादातर लोग तर्क वितर्क, लोभ मोह काम के माया में फंसे हुए हैं। इस सृष्टि का, इस सृष्टि का मूल तत्व है सनातन, जिससे सब कुछ जन्म लिया है, लेता रहता है, आगे भी लेता रहेगा। लेकिन इस कलयुग में इस मूल तत्व का ज्ञान लेके नाना मजहब बन गया। इन सारे मजहब का एकमात्र मूल्य है कि सनातन धर्म को अंत करना है, नष्ट करना है। और सनातन धर्म का मूल स्थान अर्थ भारतवर्ष को विनाश कर देना है। दुख की बात यह है कि हमारे खुद के सनातनी भाई बहन इनको साथ दे रहे हैं, मदद कर रहे हैं। कोई पैसों की लालच के लिए, कोई सत्य के लालच के लिए कर रहा है। जब मानव को प्रभु का नाम ऊंचा करना था, जब मानव को अपने प्रभु का नाम को ऊंचा रखना था, तब मानव अपना नाम को ऊंचा करने में व्यस्त है, अपने नाम को ऊंचा रखने में व्यस्त है। हरि का नाम कोई नहीं लेना चाहता, शास्त्र का ज्ञान कोई नहीं सुनना चाहता, उल्टा खुद का नाम का प्रचार कर रहे हैं। तो फल स्वरूप क्या होगा? कोटी करे एक गोटी रहिबे जे जाण, तदन्ते सत्ययुग बोलाइब नाम। अर्थ, 1 करोड़ में से सिर्फ जब एक ही बचेगा तभी प्रकाश होगा सत्ययुग। ग्रामे के दुई तीन जे बिहन, दुष्ट म्लेच्छ आदि हेबे निधन। अर्थ, प्रलय के कालखंड को वर्णन करते हुए गुरु शिशु अनंत दास कहते हैं, एक गांव में सिर्फ दो या फिर तीन ही बचेंगे और वो होंगे सतयुग के बीज। ग्रामों के दुई तीन जण थिबे पवन आहार करी, न मिलिब अन्न न मिलिब जल, मुखे बोलुथिबे हरि हरि। अर्थ, एक गांव में जो दो तीन बचे होंगे वो सिर्फ पवन अर्थ वायु एयर का आहार करके बचे मिलेंगे और खाने के लिए न अन्न मिलेगा न जल मिलेगा, सिर्फ मुख पर हरि नाम ही मिलेगा। ଟାଣ କରି ପୃଥିବୀରେ ଯେ ଜଣେ ନ ରହିବେ, ଟେକି ଦେବେ ଛତ୍ର ଯେ ଅନନ୍ତ ନାମ ଯେବେ। अर्थ, ऐसा एक भी याद रखिए, ऐसा एक भी घमंडी ना रहेगा इस पृथ्वी पर, क्योंकि गद्दी पे खुद अनंत अर्थ बलदेव अर्थ शेषनाग बैठे होंगे। दोस्तों ध्यान से सुनिए, जब शेर शिकार करता है, जब शेर शिकार करते समय एक कदम पीछे लेता है तो इसका मतलब यह नहीं कि वो डर गया। शेर एक कदम पीछे लेता है ताकि अगला वार दुगनी ताकत से कर पाए। ये बातें अभी के समय में सबके सामने हैं, जो समझ लिया वही कहलाएगा समझदार। दोस्तों समय इतना भयंकर आ चुका है कि आगे क्या होगा, अगले घंटे में क्या होगा, हमको नहीं मालूम। शून्य में मृत्यु हो रहा है, कहीं जल प्रलय से मृत्यु हो रहा है, कहीं तूफान तांडव मचा रहा है, और अभी के समय में कोविड का एक ऐसा वेरिएंट आ गया है, पूरे विश्व में फिर से लॉकडाउन होने जा रहा है। दोस्तों ये तो आरंभ है, इससे भी भयंकर चीजें आने वाली हैं जो ना कभी हमने सोचा था ना कभी देखा था। इसीलिए मुख पर वो हरि नाम को निरंतर जप करते रहना है। त्रिबीज के तत्व से, हरे राम कृष्ण के तत्व से जन्म हुआ महामंत्र अर्थ हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे।
इसको जप करते रहना है, निरंतर जप करते रहना है। हमारे कर्म में जो भी काम हम करते हैं, हमारे कर्म करते हुए भी इसी मंत्र को जप करते रहना है। तभी जाके अंतिम समय में जब परीक्षा होगी, इस प्रलय के द्वारा, जल प्रलय के द्वारा, वायु के द्वारा, तूफान के रूप में, भयंकर व्याधि के रूप में, उनसे हम बच पाएंगे। नहीं तो बचने का कोई आसार है ही नहीं। तुम जितना तंत्र मंत्र कर लो, जितना पूजा पाठ कर लो, जो भी औषधि मेडिसिन हो गया जो दुकान में मिलता है, कुछ भी काम नहीं देने वाला। वैज्ञानिक यंत्र भी खत्म हो जाएगा, कुछ भी काम नहीं करेगा। सिर्फ एक ही चीज काम करेगा, नाम तत्व। उसी हरे राम कृष्ण महामंत्र नाम तत्व ही इस कलयुग का एकमात्र अमृत है, जिसको समझाने के लिए पंच सखाओं ने लाखों लाखों ग्रंथ को प्रकाश कर दिया है। तो अगर इस अंतिम कालखंड में हमें ये अमृत प्रभु के द्वारा किसी भी माध्यम से दिया जा रहा है, इसको सोचने वाली बात है, समझने वाली बात है, विचार करने वाली बात है। मेरे शब्दों को मत भूलना मेरे दोस्तों। आने वाला समय जो आ चुका है हमारे आंखों के सामने, जो तांडव हो रहा है, उससे भयभीत ना हो। उस माया में, उस जंजाल में मत घुसिए। उस हरि का नाम लेते रहिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा। आशा करता हूं मेरे वीडियोस आपको पसंद आती हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए। अगर इस कलयुग में एकमात्र अमृत पंच सखाओं के द्वारा रचित मालिका का ज्ञान प्राप्त करना है, उसका मूल तत्वों को समझना है, सीखना है, तो एपिसोड 1 से देखना आरंभ कर दीजिए। वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट भी जरूर कीजिए। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा, जय हिंद।